Unacademy.
नमस्कार दोस्तों, पिछली बार चाइना के मिस्टीरियस निमोनिया पे जब मैंने वीडियो बनाई थी तब मैंने आप लोगों को बताया था कि एक अजीब सी बीमारी चाइना के अंदर फैल रही है जो खास रूप से बच्चों को इफेक्ट कर रही है, जिसकी वजह से सांस की प्रॉब्लम हो रही है और उसी वजह से चाइना के अंदर अस्पताल खचाखच भरे हुए हैं। चाइना के अंदर स्कूलों को बंद करना पड़ा है, पेरेंट्स जो है वो पैनिक कर रहे हैं, बच्चों के बचने के आसार कम लग रहे हैं। बीजिंग से लेके जुआन तक सेम सिचुएशन देखने को मिल रही है। अब जो स्थिति चाइना में थी वो पूरे वर्ल्ड में होती हुई दिखाई दे रही है। धीरे धीरे चाइना का मिस्टीरियस निमोनिया वर्ल्ड के अंदर फैलता हुआ दिखाई दे रहा है। कई सारे न्यूज आर्टिकल, कई सारे रिपोर्ट्स और इवन कई सारे डाटा ये बताते हैं Netherland, Denmark, United State, Spain जैसे देशों के अंदर अब ये मिस्टीरियस निमोनिया फैलता हुआ दिख रहा है। इसकी वजह से भारत के अंदर भी छह राज्यों के अंदर हाई अलर्ट जारी किया गया है। ये सब कुछ कैसे हो रहा है उसे मैं Shubhendra चौहान इस सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ मेरे साथ ही टेन टेलीग्राम ग्रुप के अंदर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों लेक्चर को शुरू करने से पहले एक सवाल मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं। बताओ टीबी जो है वो किस पैथोजन की वजह से होती है? आपके ऑप्शन है बैक्टीरिया, फंगाई, वायरस या इनमें से कोई भी नहीं। सही उत्तर नीचे कमेंट के अंदर देना, जो सही उत्तर देगा ना उसके कमेंट के ऊपर मैं हार्ट पिन करूंगा। चलिए दोस्तों समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या। देखो, चाइना के अंदर बच्चों में एक अजीब सी बीमारी फैल रही थी जिसकी वजह से स्कूल बंद करने पड़ रहे थे, हॉस्पिटल खचाखच भरे हुए थे। और इसी चीज की जानकारी जब पूरे वर्ल्ड को लगी तो सबने पूछना शुरू किया कि चाइना हुआ क्या है। तेरह नवंबर के दिन चाइना की नेशनल हेल्थ कमीशन द्वारा यह कहा जाता है कि चाइना के अंदर कोई नॉन पैथोजन की वजह से बच्चों के अंदर बीमारी फैलती हुई दिखाई दे रही है। बच्चों के अंदर इस समय पर, ये क्योंकि ठंड का समय है, इस समय पर जनरली ऐसा बुखार देखने को मिलता है जो बच्चे जल्दी पकड़ लेते हैं। फिर क्योंकि कोविड रेस्ट्रिक्शन भी नहीं है तो वो आपस में एक बच्चे दूसरे बच्चे के बीच में ट्रांजेक्शन होते चला गया और बच्चों के अंदर ये बीमारी फैलती चली गई। इनका कहना है कि कोई नई बीमारी नहीं है, कोई पुरानी बीमारी है जो बच्चों में फैल रही है। इनका कहना है कि एक सीजनल फ्लू टाइप है जिसे ये निमोनिया भी कह रहे हैं, जिसके सिम्टम निमोनिया जैसे दिखाई दे रहे हैं। प्रोमेड एक इंटरनेशनल संस्था है जो जनरली हेल्थ से रिलेटेड डाटा को देख के अलर्ट जारी करती है बीमारियों के रिलेटेड। रिसेंटली इक्कीस नवंबर के दिन इसी प्रोमेड के द्वारा चाइना के अंदर फैल रहे इस मिस्टीरियस निमोनिया के लिए एक अलर्ट जारी किया गया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने फिर चाइना से डाटा मांगना शुरू किया। बट ये कहानी कहीं सुनी सुनी लग रही है, हिस्ट्री अपने आप को दोहराती हुई लग रही है, क्योंकि जब दो हज़ार उन्नीस के अंदर चाइना में एक मिस्टीरियस निमोनिया तब भी फैला था, उस समय प्रोमेड ने तब भी जानकारी मांगी थी और अलर्ट जारी किया था। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने उस समय पर भी चाइना से जानकारियां मांगी और कहा सब सेफ है।
बाद में वही मिस्टीरियस निमोनिया कोविड नाइनटीन निकला। क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस चाइना के मिस्टीरियस निमोनिया के लिए खतरनाक रहा है, इस कारण से लोगों के अंदर घबराहट जायज है, क्योंकि लोगों का एक्सपीरियंस बहुत दर्दनाक है कोविड नाइनटीन को लेके। कई सारे लोगों ने अपने परिवारजन को खोया है, कई सारे लोगों ने अपने घर को उजड़ता हुआ देखा है, जिसके कारण से इस मिस्टीरियस निमोनिया की वजह से वापस से पैनिक पूरे वर्ल्ड में होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना यह है कि हमको चाइना से डाटा मिल चुके हैं, चाइना के अंदर पेशेंट कंसल्टेशन बढ़ रहा है, हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ रहा है, पर क्यों बढ़ रहा है कुछ नहीं पता। मान लेते हैं चाइना जो कह रहा है वो सही है, मान लेता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो कह रहा है वो सही है, उसके अलावा हमारे पास में कोई ऑप्शन ही नहीं है। पर ये तस्वीरें क्या कह रही हैं, चाइना के अंदर हॉस्पिटलों के ऐसे हाल हैं, हॉस्पिटल में खचाखच लाइन लगी हुई है, पेरेंट्स अपने बच्चे को लेके हॉस्पिटल पहुंच रहे हैं। हॉस्पिटलों में कह दिया गया है कि एक बच्चे के साथ में एक से ज़्यादा पेरेंट नहीं होना चाहिए, दूसरे पेरेंट्स की जगह ही नहीं। हालत बहुत ख़राब होती जा रही है चाइना में। और चिंता का विषय तो ये है कि जो हालत चाइना में है अब ये वर्ल्ड के दूसरे देशों में फैल रही है। क्यों? क्योंकि चाइना ने अभी तक अपनी बॉर्डर को क्लोज नहीं किया। लोग चाइना घूमने जा रहे हैं, लोग चाइना से घूमने जा रहे हैं। ऐसी कंडीशन के अंदर चाइना से आदान प्रदान चीजों का चल रहा है, जिसके कारण से ये बीमारी पूरे वर्ल्ड में फैलती हुई दिखाई दे सकती है। इवन चाइना ने अपने वीजा नॉर्म को फ्री कर दिया है Germany, Italy, France, Netherland, Spain, Denmark जैसे देशों में, और इन्हीं देशों में अब ये निमोनिया के केसेस बढ़ते हुए दिख रहे हैं। Let us take the case of Netherland. Netherland के अंदर नवंबर दो हज़ार बाईस में सीजनल फ्लू के कारण या कहूं निमोनिया के कारण तिरपन बच्चे हर एक लाख बच्चे पे बीमार थे। इस साल केवल नवंबर सोलह से नवंबर बारह के बीच में तिरासी लोग हर एक लाख बच्चों पे बीमार हैं निमोनिया से। ठीक एक हफ्ते बाद यही आंकड़ा हर एक लाख बच्चों पे बीस से ज्यादा हो जाता है, बीस से ज्यादा बढ़ जाता है। और तेरह से उन्नीस नवंबर के बीच में एक सौ तीन बच्चे हर एक लाख बच्चों पे बीमार हो जाते हैं निमोनिया से, जो दर्शाता है कि नीदरलैंड के अंदर निमोनिया के केसेस बढ़ रहे हैं, जो मोस्ट प्रोबेबली ये चाइना का ही निमोनिया है। इवन न्यूज़पेपर, न्यूज आर्टिकल यही बताते हैं कि United State, Denmark, Netherland, Spain जैसे कई सारे देशों के अंदर अब यही निमोनिया और सेम सिम्टम के साथ जो चाइना में है वो फैलता हुआ दिख रहा है। अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत के अंदर छह राज्यों को हाई अलर्ट पे रखा गया है, जिसके अंदर हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, उत्तराखंड और तमिलनाडु जो है वो शामिल है। इन छह राज्यों के अंदर हाई अलर्ट होने के साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा कहा गया है कि अपने प्लान जो है वो रेडी रखो इस निमोनिया से बचने के लिए।
Denmark में स्थिति तो एपिडेमिक लेवल तक पहुंचने वाली है। वहीं ये जो बीमारी है एक बच्चे से दूसरे बच्चे के अंदर ठीक उसी तरीके से फैल रही है जैसे कोविड नाइनटीन फैलता था, कफिंग के जरिए, स्नीजिंग के जरिए, बात करने के जरिए, गाना गा रहे हैं उसमें से मतलब मुंह का सलाइवा किसी और पर पड़ गया, ब्रीथिंग ले रहे हैं, सांस ले रहे हैं, उस समय पर ये बीमारी फैलती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि माना जा रहा है कि ये मोस्ट प्रोबेबली निमोनिया का व्हाइट लंग सिंड्रोम है, जिसके अंदर इतना खतरनाक निमोनिया हो जाता है कि लंग्स के कलर उड़ जाते हैं, सांस लेना मुश्किल हो जाता है और डेथ रेट काफी हाई होता है, जिसके लिए ठीक से दवाई भी अवेलेबल नहीं है। अगर ये भी है तो खतरे की घंटी है, और कोई नया पैथोजन है तो भी खतरे की घंटी है। अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है कि ये व्हाइट लंग सिंड्रोम है भी या नहीं, बस एक्सपर्ट के द्वारा माना जा रहा है मोस्ट प्रोबेबली ये है। अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है तो प्लीज थोड़ा ध्यान रखें, सतर्क रहें। अगर बच्चे में cough, fever, short breath, chest pain या फैटिग जैसे सिम्टम दिखाई देते हैं, जनरली बच्चों में नॉर्मली होते हैं, तो हम लोग इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते। पर अगर अभी अगर आपके घर में कोई भी बच्चा है उसमें इस तरीके के सिम्टम दिखते हैं तो सजग रहें, इमीडिएट डॉक्टर को दिखाएं, सारे टेस्ट कराएं, उसके आधार पर सही डिसीजन लें। क्योंकि चाइना का जो मिस्टीरियस निमोनिया है, पता नहीं वो निमोनिया भी है या नहीं, वो अब पूरे वर्ल्ड में फैलता हुआ दिख रहा है। दोस्तों I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ रिटर्न कमेंट करना। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोगों को यूपीएससी सीएसई के लिए तैयारी करना है तो बहुत अच्छा मौका है। इंडिया के टॉप एजुकेटर अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं, जहां पर आप लोगों की ऑफलाइन क्लासेज ली जाएंगी करोलबाग के अंदर, Mukherjee Nagar के अंदर और Prayagraj के सिविल लाइंस के अंदर। ऑलरेडी ऑफलाइन क्लासेज शुरू हो चुकी हैं, पंद्रह दिसंबर से नई बैचेज शुरू होने वाली हैं। अगर आप वहां पर विजिट करते हो सेंटर पर जाके कहते हो कि मेरे को कोर्स लेना, उस बीच में आपको चाहिए डिस्काउंट, तो आप मेरे स्टूडेंट हो, वहां जाके कह देना कि मैं Shubhendra सर का स्टूडेंट हूं, तो S R C ten code लगा दो, तो आपको पैंतीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। ठीक है, तो I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। आज के लिए इतना ही। That's all from my side. जय हिंद, जय भारत।